काल वन समिति कर बैठक है।
गांवों के महिला समूह और पंचायत प्रतिनिधि ये महसूस कर रहे थे कि इस क्षेत्र का समुचित विकास तभी संभव है जब ग्राम सभा, पंचायत व्यवस्था और महिला संगठन सही सामंजस्य बिठाकर काम करें। शुरुआत हुई ग्राम सभा को सशक्त तथा मजबूत बनाने से, जैसे गांव के आर्थिक विकास के लिए ग्राम पंचायत विकास योजना बनाना तथा प्राथमिकता निर्धारित करना, गांव की संपत्ति की देखभाल करना तथा बुनियादी सुविधाओं की उपलब्धता सुनिश्चित करना।
मैदानी जमीन है तो वहाँ वृक्षारोपण के लिए जगह चयन किए। पटावन या तो जल का स्रोत कैसा है, कुआं है, नाला है, नदी है, इस सब को चयन किए। उसके बाद उनका योजना सूची में नाम दर्ज किए।
जसिंता बागे, जो पहले गांव के महिला समूह की सदस्य थीं, आज आर्या पंचायत की मुखिया हैं।
पंचायत मुखिया चुनने का यही महिला मंडल की दीदी समूह और गांव के लोग आपस में बातचीत किए कि हमारे क्षेत्र से आपको पंचायत चुनाव में हम लोग सहयोग देंगे और आपको इसमें आगे आना होगा। इसमें मैं हाँ बोली।
महीने में होने वाली पंचायत समन्वय बैठक में गांव के सभी वार्ड मेंबर और ग्राम प्रधान मौजूद रहते हैं, जहां पंचायत स्तर के सारे विभागों की समस्याएं सुनी जाती हैं।
हमारे गांव में चार चापानल, लेकिन तीन खराब हैं और एक ठीक है।
देखा जा रहा था कि लोगों को राशन, पेंशन और मनरेगा कार्ड बनाने में बिचौलियों के कारण काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। इसे देखते हुए लगभग ब्लॉक की हर पंचायत में ग्राम पंचायत हेल्प डेस्क बनाया गया। आज पंचायत और महिला संगठन के सामूहिक प्रयास से 2200 लोगों को पेंशन जैसी सुविधाएं मिल रही हैं। जब एफआरए कानून लागू हुआ तो सरकार ने सामुदायिक और व्यक्तिगत वन पट्टा लेने की अनुमति दी। इसके अंतर्गत आर्या पंचायत के चार गांवों के लोगों ने ग्राम सभा में निर्णय कर नौ सौ तिरासी एकड़ जमीन का पट्टा लेने के लिए पहल की।
लोग क्यों वनाधिकार कानून के लिए अप्लाई किए? क्योंकि उस वन पर वो लोग लंबे समय से आश्रित थे और वो उस पर निर्भर होकर रहना चाह रहे थे, उसी के लिए वो एक्सेस मांग रहे थे। तो अभी पूरे वन का क्षेत्र का एक प्रोफाइलिंग की है और हर एक लैंड टाइप का एक एक प्रॉब्लम आइडेंटिफाई की है। दूसरा है वन का संरक्षण, जंगल में आग लगता है तो ये सब के लिए पहरा सिस्टम गांव का लोग।
प्रधान ने अपने कार्य के दायरे को आगे बढ़ाते हुए लोगों के बीच नागरिकता शिक्षा कार्यक्रम की शुरुआत की है।
ये जो पूरा संविधान साथी के माध्यम से लोकतांत्रिक मूल्यों को समझना, संविधान क्या है समझना और अपने अधिकारों और कर्तव्यों को बढ़िया से निभाना, तो ये सब हमने बदलाव देखा। एक और दूसरा देखें कि लोकतांत्रिक जो संगठन है, ग्राम सभा और ग्राम पंचायत को, इसको हमने बढ़िया से सशक्त करने का एक काम किया है। तीसरा जो महिला संगठन है जो लार्जली कर्ज और बचत के आसपास, आजीविका के आसपास बने थे, इनका एक पूरा एक कैरेक्टर ही चेंज हो गया है। ये अभी स्थानीय शासन, लोकतंत्र को गहरा करना, इस तरह के कामों में लगे हैं।